हेलो फ्रेंड, आज का टॉपिक है Compressor, Compressor एयर सिस्टम। ये बी डबल ई की बुक नंबर थ्री चैप्टर थ्री से लिया गया है। आज इसमें हम लोग क्या करेंगे, Compressor के टॉपिक में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, फ्री एयर डिलीवरी का कैलकुलेशन किया जाता है, परसेंटेज ऑफ लॉस लीकेज कैसे निकाला जाता है, power loss कैसे निकाला जाता है, quantity of leakage, specific power consumption, ठीक है, ये सब हम निकालेंगे। जैसे आपको फ्रेंड इसमें पहले ही आपको मैं पहले बता देता हूँ कि क्या होता है Compressor, क्या होता है, कंप्रेस एयर जनरेट करता है, ठीक है। इसके लिए उसमें से ओनली टेन परसेंट यूजेबल एनर्जी रहता है, रेस्ट ऑफ नाइन्टी परसेंट अपना क्या आता है, लॉसेस, लॉसेस होता है इसमें, ठीक है। सिक्सटी टू एट्टी परसेंट अपना क्या आता है, हीट लॉस के रूप में हो जाता है। टेन परसेंट अपना क्या आता है, फ्रिक्शन हो गया, मॉइस्चर हो गया और नॉइस के कारण लॉस होता है। ओनली टेन परसेंट अपने यूजेबल रहता है, ठीक है फ्रेंड। Compressor दो प्रकार का होता है, आपको पहले ही पता है कि पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और डायनेमिक। तो इसमें बहुत सा कैटेगराइज गया है, जैसे रेसिप्रोकेटेड हो गया, रोटरी हो गया, सेंट्रीफ्यूगल और एशियल टाइप का Compressor. मैं आपको एक वीडियो शो अप करता हूँ फ्रेंड, ये मेरे प्लांट का है, ठीक है। छोटा सा दो मिनट का वीडियो आप केयरफुली देखेंगे। इसमें अब क्या किया गया है, अपना ड्रायर हो गया, Compressor सिस्टम दिया है, ड्रायर का रनिंग डाटा दिया हुआ है और एक स्टॉप ड्रायर का अपना किया गया है और अपना तीन रिसीवर को शो अप किया गया है। इसमें दो इंस्ट्रूमेंट का, एक सर्विस एयर का है, ठीक है फ्रेंड। मैं आपको पहले ही बताया था कि आज हम अपने प्लांट का वीडियो आपको कैसा लगा बताएंगे। साथ में अपना क्वेश्चन था, हम लोग इसमें क्या बोला था, हम लोग सबसे पहले फ्री एयर डिलीवरी निकालेंगे, लीकेजेस निकालेंगे, Leakage quantity निकालेंगे, पावर कंजप्शन निकालेंगे, स्पेसिफिक पावर कंजप्शन निकालेंगे, ठीक है फ्रेंड। आपको मैं क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूँ, ठीक है। Determine the free air, air delivery FAD of reciprocating compressor as per the given data. उसको अपना डाटा दिया हुआ है, ठीक है। Volume volume, volume capacity कितना अपना 41 लीटर। इनिशियल प्रेशर कितना है 1.8 केजी पर सेंटीमीटर और अपना फाइनल प्रेशर कितना है 9 केजी पर सेंटीमीटर। एम्बियंट टेम्परेचर कितना है 30 डिग्री है। फाइनल टेम्परेचर कितना है 54 है। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर वन बार लेंगे या फिर 1.026 केजी पर सेंटीमीटर लेंगे। ठीक है फ्रेंड, FAD निकालने का अपना फार्मूला देख रहा हूँ। FAD का फार्मूला क्या होता है अपना P two minus P one divide by P zero multiply V divide by T. ठीक है, वी अपना वॉल्यूम है, टी अपना टाइम है, multiply T ambient divide by T final. यहाँ पर हम लोग क्या किया है, टेम्परेचर को केल्विन में कन्वर्ट करना था, इसलिए two seventy three plus T A divide by two seventy three plus T final किए हुए हैं। ठीक है, अब अपनों को क्या निकालना था फ्रेंड, इसलिए अपनों को Compressor का Leakage quantity, ठीक है, percentage leakage, power loss, specific power consumption, उसका अलग से डाटा दिया है। इसमें Compressor का लोडिंग टाइम कितना लिया है हम लोग, टू पॉइंट फाइव मिनट लिए हुए हैं। और Compressor अनलोडिंग टाइम कितने लिए लिए है, ट्वेल्व मिनट लिए हुए हैं। और Compressor का पावर लोड, ठीक है, कितना है, वन थर्टी किलो वाट दिया हुआ है। ठीक है, अब सब और इसमें फ्रेंड एक डाटा अपना टी का टाइमिंग जो इनिशियल वाला मैं मिस कर दिया हूँ, वो अपना सिक्सटी फाइव सेकेंड है। ठीक है, अब इसमें क्या करेंगे फ्रेंड, डाटा हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले FAD का कैलकुलेशन करेंगे। ठीक है, FAD का फार्मूला अपने को पहले से बताया था आपको, P two minus P one divide by P zero multiply V by T multiply T ambient divide by T final, मतलब ambient temperature divide by final temperature, मतलब फिफ्टी फोर। ठीक है, सब डाटा को हम लोग क्या करेंगे, डालेंगे। ठीक है, तो इसमें nine nine minus one point eight divide by atmospheric pressure one point zero two six multiply four point one, four point one कहाँ से आया अपना, फोर्टी वन लीटर है, उसको क्या किया हम लोग वॉल्यूम में कन्वर्ट किया है, तो उसमें क्या करते हैं थाउजेंड का डिवाइड किया है, इसलिए वॉल्यूम में कन्वर्ट करने से ये आएगा। ठीक है, वन पॉइंट जीरो एट थ्री कहाँ से आया, इसमें क्या किया हम लोग, मैं पहले बताया था वहाँ पर लिखना डाटा भूल गया था, टी इक्वल टू अपना सिक्सटी फाइव सेकेंड दिया हुआ है, उसको क्या किया मिनट में कन्वर्ट किया है, तो मिनट में कन्वर्ट करने से वन पॉइंट जीरो एट थ्री आएगा। ऊपर मैं शॉर्ट आउट सॉल्व करके दिखाया हूँ आपको, आपको दिख रहा होगा। ठीक है, अपना two seventy three plus thirty divide by two seventy three plus fifty four, नहीं प्लस फिफ्टी फोर किया हुआ, तो उसको शॉर्ट आउट करने से कितना आता है, twenty four point six four metre cube per minute. ठीक है, ये अपना क्या है, फ्लो निकला है।
ठीक है फ्रेंड, कि बहुत लोग क्या करते हैं, इसको सी पी एम में पूछता है। ठीक है, सी पी एम में कन्वर्ट करने के लिए अपने को पता है कि एक मीटर is equal क्या होता है, three point two eight foot होता है। ठीक है, यहाँ पर क्यूब है, इसलिए three point two eight foot को हम लोग क्या करेंगे, क्यूब को सॉर्ट आउट करके इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना एफ ई डी किसमें आ जाएगा, सी पी एम में आ जाएगा। आप देख सकते हैं मैं नीचे किया हुआ हूँ तो उसका आंसर आता है eight eight six eight point seven eight C P M. ठीक है, बहुत जगह सी पी एम में पूछता है तो फॉर्मूला आपको पत, आपको याद रखना है कि इसका फुट में कितना होता है, उससे आपको मल्टीप्लाई करना है। आप परसेंटेज ऑफ लीकेज का निकालने का फॉर्मूला क्या है, T divide by T one plus small T into hundred. इसमें टी क्या है, आपका Compressor का लोडिंग टाइम है, Compressor का अनलोडिंग टाइम है, उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, Leakage quantity कैसे निकालेंगे, इसमें क्या करेंगे, F A D multiply percentage of leakage का मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना आंसर क्वांटिटी ऑफ लीकेज आ जाएगा। क्वांटिटी स्पेसिफिक पावर कंजप्शन कैसे निकालेंगे, ड्रॉन पावर अपने को ऑलरेडी दिया है वन थर्टी किलो वाट, अपना Compressor की कैपेसिटी अपने को पता है, उसको डाटा डालने से अपना स्पेसिफिक पावर कंजप्शन आ जाएगा। power loss कैसे निकालेंगे, क्योंकि इसमें जो लीकेजेस है उसके कारण क्या होगा, अपना जो एक्स्ट्रा लॉसेस हो रहा है एज पर फॉर्म एनर्जी, उसको निकालने का फार्मूला क्या है, leakage quantity multiply specific power consumption. ठीक है, सब डाटा डालते हैं फ्रेंड और अपना क्या करते हैं, अपना कैलकुलेशन देखते हैं आगे। ठीक है फ्रेंड, परसेंटेज ऑफ लीकेज कैसे निकालें, T divide by T plus small T multiply hundred. आपको पता है Compressor का क्या लोडिंग टाइम कितना है, two point five minute divide by कितना unload T one plus T plus small T, मतलब loading plus unloading time into hundred. वो देखते हैं अपना seventeen point two four percentage आता है। Leakage quantity निकालने का फॉर्मूला आपको मैं पहले ही बताया था, F A D multiply percent percentage of leakage. आपको पहले ही बताया था। सी पी एम यहाँ ना लेके हम लोग क्या लेंगे, मीटर क्यूब पर पर मिनट पे इसको लेंगे एफ ए डी को। तो आपको पता है उसका डाटा कितना था, twenty four point six four multiply percentage of leakage seventeen point two four divide divide by hundred, वो कितना आता है, four point two four metre cube per minute. ये अपना percentage quantity of air leakage है, जो अपना कितना देर में होता है, बारह मिनट में होता है, जब Compressor अपना अनलोड होता है। स्पेसिफिक पावर कंजप्शन कैसे निकालेंगे friend, drawn power divide by compressor capacity. ठीक है, अपना Compressor कैपेसिटी कितना है, twenty four point six two है, और अपना ड्रॉन पावर कितना है, वन थर्टी किलोवाट दिया हुआ है। बस उसको रखेंगे डाटा में तो आ जाएगा। कितना आता है, five point five point two eight kilowatt divide by metre cube per minute.
ठीक है फ्रेंड, ये अपना किसके आ गया, स्पेसिफिक पावर कंजप्शन आ गया। यहाँ kilo watt divide by metre cube per hour per minute क्यों लिया गया है, आप देख सकते हैं power loss अपना किसमें आना चाहिए, किलो वाट में है आना चाहिए। तो power loss का फार्मूला आपको पहले बताया था कैसे निकालना है, quantity of leakages multiply specific power consumption. ठीक है, तो Leakage Leakage quantity अपना किसमें दिया हुआ है, मीटर क्यूब पर मिनट में दिया है। ठीक है, और डिवाइड में अपना क्या है, मीटर क्यूब पर मिनट, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पर उसको मैं यूनिट को कन्वर्शन नहीं किया हूँ। ठीक है, वो कितना आता है power loss अपना, दोनों डाटा डालने से 4.28 मल्टीप्लाई 5.28 तो 22.5 किलो वाट आता है। ये अपना power loss है। ये power loss में बिल्कुल में अपना क्या रहेगा, अपने सिस्टम में लॉस रहेगा। जो ओवरऑल तो अपने क्या करना है, इसमें पे बैक पीरियड हो गया या एनुअल power loss निकालना रहेगा, तो उसमें ऐसे फॉर्म अपना लॉस में देखेंगे तो इसको क्या कर सकते हैं, इसमें अगर पर यूनिट का को पर किलोवाट का अगर लॉस दिया हो या आवर्स में अपना लॉस बताया हो, वो भी किसमें फॉर्म ऑफ रुपीज़ में, तो इसमें बस अपना क्या करना है, रुपीज़ का मल्टीप्लाई करना है, रुपया का। तो रुपया से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना एनुअल क्या होगा, power loss पर एम निकल जाएगा एज पर कॉस्ट में। बस मल्टीप्लाई अपना क्या करना है, पैसे का। ठीक है फ्रेंड, मेरे को लगता है आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें my channel. Thank you.